मेरी तरह बैर आप कैसे लगा सकते हैं, वो भी इतना सा छोटा सा कंटेनर में। ये देखिए कैसे बैर का फूल इतना सारा आया है और फल भी बन गया है और ये सब हुआ है साठ दिनों के अंदर में। आप भी कैसे ऐसे इतना बड़ा बैर का प्लांट कर सकते हैं, जिसे एप्पल बैर भी कहा जाता है। आप कहीं देखते होंगे, आपके क्षेत्र में ज़रूर होगा। इसका कटिंग से लेके ये कैसे कैसे लगाया जाता है ए टू जेड विधि बताएँगे, इसलिए पूरा अंत तक वीडियो देखते रहें। देखिए कितना सारा फूल था और इसके लिए पहले मैं एक कटिंग ले लिया था और कटिंग लेने से पहले एक मैं डब्बा ले लिया था जिसमें मिट्टी और वर्मी कंपोस्ट भर दिया था और कटिंग अच्छा वाला लिया था, जो कि अच्छा बैर का प्लांट से कटिंग लिया था और वो कटिंग लेके इसमें मैं लगा दिया था। जैसे ही मैं लगाया था तो उसके बाद देख सकते हैं ये कैसे हुआ है, शुरू से दिखा देते हैं। पहले एक बड़ा सा डाली लिया था जिसमें मतलब दस बारह कटिंग बन जाए और वैसा ही डाली मैं आप भी ले सकते हैं। आप भी छोटा डाली ना ले, सबसे बड़ा डाली ले। इसमें ये खासियत होता है, यह दो सीज़न में फलता है। मेरा एक सीज़न अभी है, इससे पहले वाला मैं फूल जला दिया था, लेकिन इस वाला फूल में दो चार भी अगर ये हो जाएगा, मतलब ये प्लांट बन जाएगा तो मेरे लिए फ़ायदेमंद रहेगा। और देखिए कैसे कटिंग किया जाता है, पूरा अच्छी तरह से कटिंग कर लें, ए टू जेड कटिंग कर ले और जितना भी पत्ती है सारा चीज़ को हटा दें। ऐसे तो इसे मतलब जहाँ लगाइएगा वहाँ आपको धूप लगाने की ज़रूरत नहीं होगी दस दिनों तक। उसके बाद अभी तो बरसात का मौसम था इसीलिए ठंडा आ गया है और ह्यूमिडिटी है तो आप ये आराम से लगा सकते हैं। और ये लगाने में उतना ज़्यादा कोई ये ज़्यादा दिक्कत नहीं रहती है और ये अच्छी तरह से लगा दीजिए, पूरा कटिंग कर दीजिए, एक एक पत्ता हटा दीजिए। पत्ता हटाने से ये होता है वो सूख सूख के उसमें कोई फ़ूड एब्जॉर्ब नहीं होगा और जल्द से कटिंग लग जाता है। और कटिंग लगाने के लिए ऐसा ही डाली ले, मतलब दस बारह डाली ले लें, उसमें से जितना कांटा है कांटा से बच के रहें, कांटा को हटाते रहें, बराबर हटाते रहें, जितना सारा कांटा हो सबको हटा दें। और इसमें से जितना सारा आपको कटिंग लेना है उतना ले लीजिए और सब कटिंग को आप छोड़ दीजिए मेरी तरह। मैं इसे लेकिन लेने के समय आपको ये ध्यान रखना होगा, जो आपको सारा चीज़ अच्छी तरह से ग्लव्स है तो ग्लव्स पहन के ही लगा लीजिए, जिससे ये होता है जो आपको कटिंग लेने में आसानी होता है। कटिंग अगर लेना चाहते हैं तो ग्लव्स ही रखें और इसमें ग्लव्स का ज़रूरत इसलिए होता है जो कांटा इसका और गुलाब उलाब का सारा चीज़ में इतना ज़्यादा कांटा रहता है जो आप कटिंग लेने में ये रहता है। और चार पांच कटिंग मैं ले रहा हूँ, तब तक आप वीडियो पूरा देखते रहें। जैसे ही कटिंग आप ले लीजिए तो एक मिट्टी के लिए और वर्मी कंपोस्ट जो मैं बताया था शुरू में, वो उसके लिए आप एक मतलब कोई गमला या कोई चीज़ ले लें और जिसमें लगाना चाहते हैं उसमें छेद होना चाहिए और आपको रूटिंग हार्मोन के लिए रूटिंग हार्मोन आपके पास नहीं है तो एकदम साधारण सा दो रुपये का सामान भी नहीं लगेगा। आप एलोवेरा जेल ले लीजिए, एलोवेरा जेल लगा के उसमें लगा दीजिए। अगर वर्मी कंपोस्ट और मिट्टी अच्छा होगा और एलोवेरा जेल बहुत अच्छा से इसका कटिंग का देख लीजिएगा, लीफ नोड किधर है वो किधर रहना चाहिए। और इसमें से जब तक आप एक एक कांटा नहीं हटा दीजिएगा तब तक आपको दिक्कत है। और उसका जहाँ तक मतलब गीढ़ा जो होता है वहाँ तक आप लगा दीजिए, जिससे ये होता है उसमें ज़्यादा से ज़्यादा कली आता है, मतलब उसमें ज़्यादा से ज़्यादा निकलता है जो इसका जड़ होता है। और जड़ जितना जल्दी निकलेगा उतना ही आपको फ़ायदेमंद रहेगा। ठंड का मौसम है तो तुरंत आराम से निकल जाता है, गर्मी के मौसम में थोड़ा दिक्कत करता है। और अच्छी तरह से इसे हिलने न दिया जाए, जैसे ही आप लगा लीजिएगा उसके बाद इसे अच्छी तरह से पकड़ लीजिएगा और इसे हिलने ना दिए दिए, नहीं तो हिलने दीजिएगा तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगा। और जितना नहीं हिलेगा उतना ही आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। और इसका प्लांट लगाने के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद रहता है। और इसमें ये रहता है जो आप लगाइए दो चार पाँच जितना लगाना चाहते हैं और पानी दे दीजिए। पानी देने में ये होता है नीचे से बह जाए इतना पानी दीजिए, पानी दे दीजिए। उसके बाद आप अच्छी तरह से पानी देते रहें, ये होना चाहिए जो जब पानी सूख जाए तभी दोबारा फिर पानी देना चाहिए, तिबारा फिर देना चाहिए। लेकिन आप वही देखिए घर में रखिएगा तो पाँच छः दिन पर पानी सूखेगा तो इसका आप जुगाड़ करते रहिए। और पानी देखिए नीचे से बहने लगा, अब ये पानी हो गया इतना ही मेरे लिए दस दिन तक यहाँ चल जाएगा। और ये गिर गया, ऐसे गिरने न दिए दिए नहीं तो आपका एयर बबल होके ख़राब हो जाएगा। और ऊपर से पन्नी आपको लगा देना होगा, जिससे ये होता है उसमें ही एयर रहे और पानी मॉइस्चर मतलब हरदम बना रहे, जिससे ये जल्दी से जल्दी ये ग्रो करते रहेगा। और जैसे ही ग्रो कर जाएगा उसके बाद आप ऐसा डब्बा ले लें या आप गमला ले बाईस पच्चीस इंच का, और उसके नीचे में मैं जैसे ये भर दिया हूँ इसमें मिट्टी भर दे। और मिट्टी वर्मी कंपोस्ट जो है पचहत्तर और पच्चीस का रेशियो रखे, पचहत्तर गार्डनर्स वाला और पच्चीस आप वर्मी कंपोस्ट रख ले, कोई ऐसा भी मिट्टी में चल जाता है। ये सब प्लांट वाला जो होता है वो कोई ऐसा भी ये सब चीज़ जो होता है आप रोड किनारे में देखिएगा बहुत सारा फल रहता है, प्लांट रहता है। इसमें यही है कटिंग वाला लीजिए या ग्राफ्टेड लीजिए, जैसा भी लीजिए उसमें लगा लीजिए। और उसके बाद आप इसे अच्छी तरह से भर दीजिए। और इसमें अच्छी तरह से देखिए मैं ये सब लाया था प्लांट, और ये देखिए कितना बड़ा हो गया, एक साल में इतना बड़ा हुआ है। और एक साल के बाद ऐसा रहता है। ग्राफ्टेड अगर रहे तो नीचे से आप देख लीजिएगा कि जो कितना अच्छा है, टूटे नहीं, नहीं तो टूटने से ये वाला कटिंग में लगाने से ये होता है जो नीचे वाला अगर ग्राफ्टेड वाला ये टूट भी गया तो नीचे से पनकी देगा तो वो ये असली ही रहेगा। और असली प्लांट से आप कटिंग लीजिए।
और देखिए जैसे मिट्टी में भर दिया वैसे मिट्टी आप भर दीजिए और पूरी तरह से अच्छी तरह से भर दीजिए। मिट्टी में यही होना चाहिए, मिट्टी आपको भुरभुरी होना चाहिए, एकदम भुरभुरी जितना आपको चाहिए उतना ही। और मिट्टी मिलाने के लिए आप हाथ से प्रयोग करें या जैसे करना चाहते हैं। मिट्टी ऐसे मैं गलती किया था, इसके ऊपर तक भर देता तो बहुत अच्छा रहता, जहाँ तक हैंडल है पकड़ने वाला वो गलत किया था। लेकिन अब इसके बाद जब फल दे देगा तो हम वैसा भर देंगे, क्योंकि मिट्टी ज़्यादा से ज़्यादा रहेगा तो मेरे लिए फ़ायदेमंद रहेगा। और देखिए कितना सुंदर ये देखने में ऐसे लगता है। और ये जितना ज़्यादा आप रखना चाहते हैं उतना ही ज़्यादा रहेगा। और और भी वर्मी कंपोस्ट रख दीजिए। वर्मी कंपोस्ट में रखा था इसमें, और आपको बता दें नीम का खली रखा था दो मुट्ठी, और दो मुट्ठी इसमें रख दिया था ये मस्टर्ड केक का खली, और एक अरंडी का खली भी मेरे पास था तो वो भी रख दिया था, और एक तीसी का खली एक मुट्ठी रख दिया। इतना सारा मैं मिला दिया था। और ह्यूमिक एसिड भी मेरे पास था तो वो दो चम्मच रख दिया था, इसलिए रख दिया था जो ज़्यादा से ज़्यादा इसमें मतलब गमला में तो धरती के सामान्य मात्रा में आपको यहाँ मिलाना होगा सब चीज़। ऐसे वर्मी कंपोस्ट में सारा चीज़ पाया जाता है, लेकिन ऐसे इसलिए रखा था। बीच में आप गड्ढा कर दीजिए। ये मेरा मिट्टी ही बह गया है इसमें से निकल के। और उसमें तो देखा था मैं जब इसका प्लांट निकाल के और लगाया था तो उसमें मिट्टी और मिट्टी और उसमें मिलाया होता है राइस हस्क वाला। देखिए जैसे ये है, ये टूट टूटने के कगार पे हो गया है। ये कोई तोड़ दिया था ऐसे ही कि ये ऐसे ही टूट गया था। और देखिए कैसे ये मैं फाड़ रहा हूँ, इसी में फाड़ दूँगा और इसी में रहने दिया। मैं इसे डिस्टर्ब नहीं किया था, जिसके कारण ये आराम से लग गया था और इतना अच्छा लग गया जो आप देख ही सकते हैं। वो मैं फूल दिखाया था, कितना सारा फूल हो गया था। और ऐसे ही बंच में फूल आपका भी आने लगेगा और जितना ज़्यादा फूल आएगा उतना ही आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। और ज़्यादा से ज़्यादा फूल लेने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा मिट्टी और खाद देते रहिए। जितना ज़्यादा दीजिएगा उतना ही आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। देखिए टूटने लगा है और इसे अच्छी तरह से मैं पकड़ के रखता हूँ और जितना अच्छी तरह से हो जाएगा उतना ही फ़ायदेमंद रहेगा। और ये मतलब आपका ग्राफ्टेड अगर रहता तो वहीं से टूट जाता, लेकिन ये ग्राफ्टेड नहीं है, ये असली वाला है। और असली वाला मतलब कटिंग वाला से यही एक प्रॉब्लम नहीं रहता है, जो टूट गया तो उसके नीचे से देगा, लेकिन मेरा जहाँ से टूटा था वहाँ से मैं इतना अच्छा लकड़ी इसमें डाल दिया था जो ये आराम से बंध गया और वहाँ गांठ पड़ गया है, जिसके कारण मैं इसमें बाँध दिया था और गांठ बन गया है। तो गांठ से मुझे ये प्लांट आराम से ये बड़ा होने लगेगा और मैं मिट्टी इस पर रख दिया हूँ, ठीक से डिस्टर्ब नहीं कर रहा हूँ। और देखिएगा अभी तो बहुत बड़ा है, लेकिन यही है तिरछा प्लांट हो गया तो वो भी चल सकता है। और इतना सारा फूल दिया है, इतना सारा, और उस पर स्प्रे करने के लिए मैंने जो प्रयोग किया था उसका नाम बता रहा हूँ, मीरा कुलान और रोगर का प्रयोग किया था, जो देख सकते हैं आप, मीरा कुलान रोगर कहिएगा, यही एक आता है जो फल धरने के लिए बहुत अच्छा होता है। मेरा इतना सारा हो गया था लेकिन फल नहीं धर रहा था, तो मैंने इसका प्रयोग कर दिया था। और इसमें तो एक बैगन भी लगा दिया हूँ, बैगन भी आराम से लग गया है। और देखिए जैसे ही लग गया है ये पूरा मतलब स्प्रे कर दिया हूँ, एक एक मतलब फूल पत्ती में स्प्रे है। और जैसे ही ये बड़ा होगा और ये मतलब इसमें बड़ा आएगा तो बड़ा बड़ा फल, तो मैं इस पर एक डेडिकेटेड वीडियो बना के बता दूँगा, जो कि आप देख सकते हैं। और ये सूख जाएगा, ऐसा हो जो बारिश ना हो वहाँ जखनी आप लगाइएगा। और उधर जो नाशपाती का प्लांट मैं लगाया था, वही नाशपाती का कटिंग इसी में रख दिया हूँ। नाशपाती में भी वीडियो आपका अवेलेबल हो जाएगा। देखिए कितना सारा फूल है और फूल भी है, और ये कितना छोटा गमला में है। और इसका देखिए रूट निकल रहा हुआ है, मैं इसे भी ठीक कर दूँगा। और उसमें तो बैगन में एक फूल आ गया है, और देखता हूँ उस पर भी वीडियो एक लाता हूँ, कैसे लाऊँगा वो सब देख रहा हूँ। धन्यवाद इतना।